क्या आप 50 की उम्र के पार हैं? तो ध्यान से सुनिए, हो सकता है आपका शरीर तकलीफ में हो। तीन ऐसी कमियाँ जो आपकी शरीर की ऊर्जा, दिमागी क्षमता और जीवन का आनंद चुरा सकती हैं बिना आपको पता लगे। लेकिन अच्छी खबर यह है कि आप उसे बदल सकते हैं। थोड़ी सी जानकारी और कुछ एडजस्टमेंट, बस इतने के साथ ये सब वापस पाया जा सकता है। तो मेरे साथ बने रहिए इस वीडियो में और हम आगे डिस्कस करेंगे ऐसी तीन कमियाँ जो आपके जीवन से आनंद चुरा सकती हैं यदि आप 50 के पार हैं तो। कमी नंबर वन, Magnesium deficiency. शरीर की गतिविधियों को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए मैग्नीशियम बहुत ही महत्वपूर्ण खनिज है। मैग्नीशियम 300 से अधिक Biochemical reactions में शामिल होता है हमारे शरीर में, जैसे blood pressure control, muscle function, glucose regulation और Protein synthesis भी। 50 की उम्र के बाद शरीर की मैग्नीशियम को एब्जॉर्ब करने की, सोखने की क्षमता घटने लगती है। आपको महसूस होना शुरू हो जाता है, क्रैम्प्स आने लगेंगे, हमेशा थकान का एहसास होगा, आपकी नींद प्रभावित हो जाएगी, ठीक से नींद नहीं आती, Anxiety, कुछ उलझन होती रहेगी हमेशा, आपकी Memory भी, याददाश्त भी प्रभावित हो जाती है। ये लक्षण खतरनाक हैं क्योंकि बहुत से लोग दिमागी क्षमता का कम होना और लगातार थका हुआ महसूस करने को उम्र के साथ जोड़ते हैं, लेकिन ये सच नहीं है। दोस्तों, ये लक्षण कहते हैं कि आपके शरीर को मदद की ज़रूरत है। 50 की उम्र के पार 60% लोगों को मैग्नीशियम की Deficiency हो जाती है। इस कमी के बहुत से कारण हो सकते हैं। भोजन में मैग्नीशियम की कमी, दवाइयों का अत्यधिक सेवन, आपके पाचन तंत्र का ठीक न रहना। तो फिर इससे कैसे बचें? दोस्तों, अच्छी खबर यह है कि अपने खान-पान में कुछ बदलाव करके हम अपने मैग्नीशियम लेवल को बढ़ा सकते हैं। पालक, एवोकाडो, डार्क चॉकलेट, बादाम, ये सब मैग्नीशियम के अच्छे सोर्स हैं। जिन्हें ज़्यादा Deficiency हो उन्हें Supplements की मदद लेनी चाहिए। सप्लीमेंट एक अच्छा सोल्यूशन है मैग्नीशियम की Deficiency को पूरा करने के लिए। कौन सा मैग्नीशियम लें? मैग्नीशियम थ्रियोनेट Memory और Brain function को इंप्रूव करता है। मैग्नीशियम मेलेट आपकी शरीर की ऊर्जा को बढ़ाता है। मैग्नीशियम सिट्रेट आपके पाचन तंत्र को, आपकी इंटेस्टाइन को रेगुलेट करता है। अगर आपको किडनी से संबंधित कोई समस्या है तो कृपया ऐसा करने से पहले अपने हेल्थ गाइड से ज़रूर सलाह मशवरा कर लें। और अगर आप मैग्नीशियम के लेवल्स ऑप्टिमम रख पाए, यानी शरीर में पर्याप्त लेवल रहा मैग्नीशियम का, तो आपको कार्डियोवैस्कुलर डिजीज होने का खतरा बहुत ही कम हो जाता है, यानी हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स का। साथ ही आपको स्ट्रोक होने के चांसेस भी बहुत घट जाते हैं। 2019 की एक स्टडी बताती है कि यदि आप रोज़ अपने भोजन में 100 मिलीग्राम अधिक मैग्नीशियम कंज्यूम कर रहे हैं तो आपको स्ट्रोक होने के चांसेस 2% घट जाएंगे। कमी number two, lack of vitamin D. हड्डियां मजबूत रखने के अलावा विटामिन डी के और बहुत सारे रोल हैं हमारे शरीर में, जैसे Immune system को मजबूत करना, हमारी Mental health को चुस्त दुरुस्त रखना, साथ ही हमारे हार्ट को प्रोटेक्ट करना भी विटामिन डी का काम है। एज के साथ विटामिन डी का एब्जॉर्प्शन भी शरीर में घटने लगता है। हमारे शरीर की क्षमता विटामिन डी को एब्जॉर्ब करने की कम होने लग जाती है, खासकर तब जब आप धूप में बाहर नहीं निकलते। यदि आप 50 के पार हैं तो अक्सर देखा है कि लोग ज़्यादा समय घरों में ही व्यतीत करते हैं या ऑफिस में या इंडोर्स, आउटडोर्स नहीं रहते। ऐसे केसेस में आपको विटामिन डी की एक्यूट Deficiency हो सकती है। तो फिर क्या करें? 15 से 20 मिनट धूप में बिताने पर फ़र्क पड़ सकता है। खाने के जरिए अंडा, मछली ऐसी चीज़ों का सेवन करके भी आप अपनी विटामिन डी का लेवल बढ़ा सकते हैं। और इतने से बात न बने तो फिर आपको सप्लीमेंटेशन का सहारा लेने की आवश्यकता है, क्योंकि एक अच्छा विटामिन डी सप्लीमेंट आपकी विटामिन डी की Deficiency को पूरा कर सकता है। लेकिन याद रखें कि इंजेक्शन जो होते हैं, शॉट्स है ना, या एक हफ्ते दो हफ्ते वाले डोजेस, वो नहीं लेने हैं। आपको चाहिए विटामिन डी रोज़ 1900 इंटरनेशनल यूनिट। तो 1900 से 2000 2200 इंटरनेशनल यूनिट अगर कोई सप्लीमेंट आपको हर रोज़ दे सकता है, उसका इस्तेमाल करें। नहीं समझ में आता है तो हमारे साथ कंसल्टेशन करके आप ये जान सकते हैं कि किन Supplements का सेवन आप करें। दोस्तों, जब विटामिन डी का लेवल एडजस्ट हो जाएगा तो आपको अपनी खोई हुई ऊर्जा वापस मिल जाएगी, आपकी इम्यूनिटी बढ़ जाएगी और आपकी Memory इंप्रूव होने लगेगी। ये छोटे एडजस्टमेंट्स बड़े बदलाव लाएंगे, आपका स्वास्थ्य और आपकी ऊर्जा वापस ला सकते हैं ये। तीसरी कमी, विटामिन B12 deficiency.
ये कमी चुपचाप आपकी ऊर्जा चुरा लेगी, याददाश्त को कमजोर कर देगी और ऐसी परेशानी पैदा कर देगी जो आपने सोचा भी नहीं होगा। विटामिन बी ट्वेल्व नर्वस सिस्टम की प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए अत्यंत आवश्यक है। रेड ब्लड सेल्स के प्रोडक्शन के लिए और आपके माइंड को शार्प रखने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। लेकिन बढ़ती उम्र के साथ शरीर की विटामिन बी ट्वेल्व को एब्जॉर्ब करने की क्षमता भी घटने लगती है। सोच कर देखिए, आप सुबह उठें ऊर्जा से भरपूर, दिन का आनंद लेने के लिए बिना पैरों में थकान के, अपनी बौद्धिक क्षमता फिर से वापस पाकर अपने दैनिक कार्यों में पूरा ध्यान लगा सकें। विटामिन बी ट्वेल्व आपके लिए ये सब कुछ कर सकता है। 50 साल की उम्र के बाद पेट में बनने वाला एसिड, जो कि विटामिन बी ट्वेल्व को एब्जॉर्ब करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है, वो घटने लगता है। साथ ही यदि डायबिटीज़ की दवा ले रहे हैं या पाचन के लिए कुछ दवाएं खाते हैं तो वो भी इसके एब्जॉर्प्शन को कम कर देते हैं। तो आप क्या कर सकते हैं अपने बी ट्वेल्व के लेवल को पूरा करने के लिए? दोस्तों, अपने भोजन में lean meat, fish, eggs, dairy products, इनको शामिल करके आप अपना बी ट्वेल्व का लेवल बढ़ा सकते हैं। लेकिन यदि आप वेजिटेरियन या वीगन हैं तो, तो आपके लिए बी ट्वेल्व का सप्लीमेंटेशन ही सबसे अच्छा समाधान है। इस तरह आपकी खोई हुई ऊर्जा वापस आ सकती है, ब्रेन को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, थकान से बच सकते हैं और किसी भी काम में पूरी तरह ध्यान लगा सकते हैं। तो दोस्तों, इन कमियों की भरपाई करें। जहां आपको न समझ में आता हो हमारे से संपर्क करें नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर और कंसल्टेशन करके आप अपना प्रिस्क्रिप्शन बनवा सकते हैं। स्वस्थ रहें और मस्त रहें। जय हिंद।
तो अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और अपनी राय कमेंट्स में अवश्य दें। दोस्तों, हमारे चैनल से संबंधित सभी महत्वपूर्ण जानकारियाँ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं, जैसे कि आप हमसे कैसे संपर्क कर सकते हैं प्रिस्क्रिप्शन बनवाने के लिए और हमारी राय लेने के लिए अपनी किसी भी दिक्कत परेशानी के बारे में। Thank you.